नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हमारे साथ हैं BhauTorsekar जी। और BhauTorsekar जी से हम आजकल की राजनीतिक गतिविधियों पर चर्चा करेंगे।
नमस्कार।
आपका बहुत-बहुत स्वागत है भाऊ।
नमस्कार, नमस्कार।
नमस्कार भाऊ, स्वागत है आपका। तो अ, एक बात करेंगे थोड़ा थोड़ा महाराष्ट्र और तमिलनाडु, बंगाल और अ, राम मंदिर और अ, कुछ ये कर्नाटका में जो हुआ है धमाका उसके बारे में।
ज़रूर।
तो पहले महाराष्ट्र से आरंभ करते हैं कि महाराष्ट्र में दो चीज़ें जो हैं वो बड़ी इस समय दिखाई पड़ रही हैं।
हम्म।
एक तो हम देख रहे हैं कि शरद पवार जी ने अ, दोनों मु- उप मुख्यमंत्री और मुख्यमंत्री को इनवाइट किया है अपने घर पे और सभी लोग जा भी रहे हैं।
हम्म।
तो ये है क्या है, ये कौन सी राजनीति है?
नहीं, घर में नहीं बुलाया है, उनकी जो शिक्षण संस्था है, उनका शिक्षण संस्था ने विद्या प्रतिष्ठान वगैरह, तो उसी ग्राउंड पर वो रोजगार मेला, नमो रोजगार ऐसा कुछ बड़ा मेला होने वाला है, उसके लिए तीनों, दो डेप्यूटी सीएम और एक सीएम जा रहे हैं, तो उन्होंने बुला लिया उनको।
जी।
अभी आ रही रहे हो तो खाना खा के जाओ, तो उसको निमंत्रण नहीं बोला जाता। आपने बुलाया, वो आए, ऐसे नहीं, प्रोग्राम तो उनका है, तो आए हो तो हमारे यहाँ खा लो थोड़ा, ऐसा। इसको मैं निमंत्रण नहीं मानता।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
आप खाने पर बुलाएंगे तो आपके दोस्त की शादी है या मेरे दोस्त की शादी है, वो आप बोलेंगे कि जाते जाते मेरे घर में नाश्ता करके जाओ, उसको कोई निमंत्रण नहीं बोलता।
<laughs> हम्म। हम्म। अच्छा, अच्छा, हाँ, ओके।
यानी गवर्नमेंट का ही प्रोग्राम है और सिर्फ इनकी संस्था का ग्राउंड इस्तेमाल हो रहा है।
<laughs> ठीक है। हाँ। अच्छा, हम्म।
तो सुप्रिया सुले बोली कि हमारा भी कोई प्रोटोकॉल होता है। तो जब राम जन्मभूमि से इनको निमंत्रण मिला तो प्रोटोकॉल नाम का कोई शब्द था ही नहीं, अचानक से प्रोटोकॉल नाम का शब्द आ गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो भी निमंत्रण था ना, बड़े सम्मान से आपको बुलाया था प्राण प्रतिष्ठा में, तो आपने उसकी धज्जियां उड़ा दी थी, तब प्रोटोकॉल कहाँ गया था?
हम्म।
यानी नैतिकता आपको संभालनी है, हम तो अनैतिक है ही। इसके एक तरीके से ये, क्या बोलते हैं, कबूली देने जैसा होता है ना।
हम्म, हम्म।
शरद पवार बौखलाए तो उनको समझ में नहीं यार क्या करे, क्योंकि पहले बार वो डरे हुए कि बारामती हाथ से निकल के जा रही है।
अच्छा।
वो बहुत डरे क्योंकि अच्छा वो तो नहीं लड़ने वाले, उनकी बेटी ही लड़ती आई पिछले तीन चुनाव, लेकिन बारामती गई तो पवार खत्म हो गए, ये उनको भी समझ रहे हैं।
हम्म।
और उन्होंने इतना सोचा नहीं था कि मोदी और शाह बारामती को भिड़ जाएँगे, इन्होंने सोचा नहीं था। तो अब उसके परिणाम जो, ये तो मैं दो साल से बोल रहा हूँ, अभी की बात नहीं है। जब महाराष्ट्र की सरकार गिरने वाली थी उसके एक दो महीने पहले से मैं बोल रहा था कि ये जो मजाक बना रखा है शरद पवार ने, उसकी कीमत बड़ी बड़ी भारी कीमत इनको चुकती करनी पड़ेगी, अदा करनी पड़ेगी, और वो मामला अब आ गया।
हम्म। हाँ, वो तो दिख रहा है। वैसे तो इन्होंने अपनी सीट शेयरिंग तो कर ली है, बताते हैं कि शिवसेना 20 सीट पे लड़ेगी, 18 सीट पे कांग्रेस लड़ेगी, 10 सीट पे एनसीपी लड़ेगी और शिवसेना।
नहीं नहीं, वो तो वो ठीक है, वो सीट शेयरिंग चलता रहेगा क्योंकि वो 2029 के लिए है, अभी के चुनाव के लिए नहीं है। तो सीट शेयरिंग जून जुलाई अगस्त तक चलता रहेगा। और ये आपको याद होगा तो एक सितंबर से सीट शेयरिंग चालू है। मुंबई में हयात होटल में जब इंडिया अलायंस की मीटिंग हुई थी 28 पार्टियों की, उसके बाद तो मैं आपके यहाँ जयपुर आया था, मैंने बोला था ना 28 इंजन इकट्ठा हो गए, गाड़ी यार्ड में खड़ी है, निकलकर प्लेटफॉर्म पर आ ही नहीं रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने आ, आ, अपने का पाँच पाँच या छः नवंबर को आपके जयपुर में मैंने बताया था, आज भी वही है, गाड़ी यार्ड में खड़ी है, प्लेटफॉर्म पर नहीं आ रही। तो आज भी यही तो सीट शेयरिंग तो हो जाएगा, कोई बात नहीं, लेकिन वो आराम से कर सकते हैं।
हम्म।
अभी चुनाव होने दो ना, चुनाव तक मतदान होने दो, उससे क्या मतलब है। वो तो सीट शेयरिंग 2029 के लिए। देखो फॉर्मूला क्या तय किया कल आपने, अगर मुंबई में जो मीटिंग हो गई तीन पार्टियों की, उसमें प्रकाश आंबेडकर तो आए नहीं। अब प्रकाश आंबेडकर को इनको साथ लेना है, वो तो आए नहीं। और मीटिंग में तय क्या हुआ, हाँ जो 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 सीट जिस पार्टी जीत सकती है उसी पार्टी को देना है। अभी पार्टी जीतेगी ये तब कब होगा, मई के एंड में, जब वोटिंग की मतगणना होगी तब पता चलेगा ना कि कौन सी सीट किसने जीती है। तो जो जीतेगा उसको ही सीट देनी है, तो बीजेपी को भी सीट देनी पड़ेगी। तो ये ये पैमाना क्या है मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि जो जो पार्टी सीट जीत सकती है उसको दे देंगे, ऐसा सीट का बंटवारा है। तो पिछले चुनाव में इकतालीस सीटें एनडीए ने जीती थी, तो इंडिया अलायंस के लिए सात सीटें बचती है।
ये ये कहाँ का आ, आ, क्या बोलते हैं वो मापदंड है कि जीतने वाले को सीट देने वाले। तो जीतना तय तब होता है जब मतगणना होती है। इसका मतलब साफ है 2029 का सीट का बंटवारा चालू है।
<laughs> तो ये तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगा फिर तो लगता है कि फिर ये जिस हिसाब से इन्होंने सीटें जीती हैं, अब शिवसेना तो सारी सीटें मोदी के नाम पे जीती थी।
बिल्कुल नहीं नहीं, गड़बड़ आपके लिए है, गड़बड़ आशुतोष के लिए, गड़बड़ अजीत अंजुम के लिए, गड़बड़ ल्यूटियंस दिल्ली के पत्रकारों के लिए, पार्टियों के लिए नहीं है ना।
अब
उनको तो चुनाव लड़ना ही नहीं है, उनको मोदी को हराना है। देखो, कोई भी लड़ाई आप लड़ने को निकलते हैं, कोई मैच हो, कोई लड़ाई हो, तो लड़ाई आप हारने के लिए या लड़ने के लिए नहीं निकलते, लड़ाई हो जाती है लेकिन आप जीतने के लिए निकलते हो। इनमें से कोई भी नहीं बोल रहा है कि हम अगला सरकार बनाएंगे, बोल रहे हैं अगली गवर्नमेंट बनाएंगे, बोल रहे नहीं बोल रहे। ये सिर्फ मोदी को हराना यही बोल रहे। इसका मतलब ये लड़ाई में नहीं जा रहे, ये अपना अपना क्या बचा सकते हैं ऐसी लड़ाई लड़ना चाहते हैं। हाँ भैया तुमको हाँ ये इलाका चाहिए वो ले लो, वो चाहिए वो ले लो, लेकिन मुझे मत मारो। कोई आता है आपको छुरी दिखाता है, बंदूक दिखाता है, तो आप क्या बोलते हैं, हाँ आपको गहने चाहिए ले लो, बटुआ चाहिए ले लो, मुझे छोड़ दो। तो ये जो अलायंस का चर्चा चल रहा है उसका आप लॉजिक समझिए। हर एक कोई बोल रहा है यार मुझे छोड़ दे, तू गहने ले ले, बटुआ ले ले, पैसा ले ले, एटीएम कार्ड ले ले, मैं पासवर्ड भी देता हूं, मुझे मारना नहीं। इस ढंग से जो करता है कोई उसको लड़ाई नहीं बोलते। तो गड़बड़ नहीं होने।
हम्म।
हाँ, गड़बड़ किसके लिए होगी? आशुतोष के लिए होगी जो रोज रो रहे हैं, जिनको सूतक लगा हुआ है। मैंने एक मजाक में एक किस्सा बता दूं आपको। किसी एक बच्चे का जन्म हुआ था तो किसी ज्योतिषी को बुलाया, इसकी कुंडली बना दो। तो बोला ये तो बच्चा बहुत डेंजरस है। बोले क्या हुआ? अरे जन्म के बाद दस दिन में बाप मरने वाला है, तो घर का जो ये होता है वो उसको निकाल देता है। दस दिन के बाद पड़ोसी मर जाता है।
<laughs>
तो यही हालत ल्यूटियंस मीडिया और इंडिया अलायंस की है। मर रहे वो और बच्चा इनका है। जाने दो, किस्सा है, मजाक कर दी।
लेकिन ये है, दो अभी अलग-अलग ओपिनियन पोल आए हैं।
एक ओपिनियन पोल कहता है कि पैंतालीस सीटें जीतेगी एनडीए और दूसरा पोल कहता है कि पैंतीस सीटें जीतेगी। आपको फिगर कौन सा लगता है सही?
मुझे 40 से 45 पहले से लग रहा है, क्योंकि ये लोग लड़, देखो कल आपको कितनी सीटें आएगी वो लड़ने से होता है। आप जो सीटें उम्मीदवार खड़ा करना इसका मतलब लड़ना नहीं होता। आप जीतने की कोशिश करते हो और जीतने के लिए पूरी ताकत झोंक देते हो ना, उसको लड़ाई बोलते हैं और उससे जीत आ, जीत होती है। अब ये 48 कॉन्स्टिट्यूएंसी चुनाव क्षेत्र हो या पाँच हो या जो कुछ हो, लेकिन आपको पूरी ताकत से झोंक देना पड़ता है कि बस हमको बस ये सीट कुछ भी करके जीतनी है। इस ढंग से मोदी शाह बीजेपी लड़ती है। हमें इनमें दिखाई दे रहे, देखो एक एक सितंबर को मुंबई में तय हुआ था कि सितंबर एंड तक, एक सितंबर को तय हुआ कि सितंबर 2023 के एंड तक हर राज्य में इंडी अलायंस में जो दल है उनको अपने राज्य के सीट का बंटवारा पूरा करना है। आज हम बोल रहे हैं तो एक मार्च है, यानी पूरे छह महीने हो गए। छह महीने में किसी भी एक राज्य में सीट का बंटवारा नहीं हुआ है। तो अगर ये हालत है, महाराष्ट्र में नहीं हुआ है अभी तक, ये तय नहीं हुआ कि प्रकाश आंबेडकर की वंचित बहुजन आघाड़ी को साथ में ले लेंगे या नहीं लेंगे।
ये यूपी में हो गया ना?
अब कल मीटिंग हो गई, उसमें फिर प्रकाश आंबेडकर आए ही नहीं। यानी मीटिंग भी तय करते तो देखना पड़ेगा भाई किसके क्या प्रोग्राम है। उनका कोई प्रोग्राम था, वो बोले प्रोग्राम छोड़कर तो मैं नहीं आऊँगा। यानी इनमें कितना बढ़िया कोऑर्डिनेशन है देखो कि चार पार्टियों में कौन सी पार्टी का कहाँ प्रोग्राम है, उसको क्या टाइम अवेलेबल है, इसका इसका भी एक दूसरे को पता नहीं है। और 12 घंटे बाद अशोक चौहान जो आज आज इंडिया अलायंस में सीटों के बंटवारे के लिए जोर शोर से झगड़ा कर रहे थे, वो 12 घंटे में एनडीए में निकल जाते और 48 घंटे में वो वहाँ के एमपी भी बन जाते, ये भी इनको पता नहीं। तो सीट का बंटवारा वगैरह बोलने में कोई मजाक की बात नहीं है, चलता रहेगा। मैंने पहले बोल दिया 2029 की तैयारियाँ चल रही है।
<laughs> हाँ, लेकिन यूपी में तो फाइनल कर लिया इन्होंने।
हाँ, उन, ये, कौन कहाँ हारेगा ये तय कर दिया।
<laughs> अच्छा, तो ये आपने <laughs>
उसने बोला कि भाई मैं अकेला 70 सीटें हारने के बजाय ठीक है मैं 63 सीटें हार जाता हूँ, तुम 17 हार जाओ, ये तय हुआ है।
हम्म। <laughs>
किसको कितनी सीटें हारनी है ये आपने तय किया। उसको सीट बंटवारा नहीं बोलते, इसको हार का बंटवारा बोलते। देखो जीत के बाद क्या मिलने वाला है इसके लिए इकट्ठा आकर लड़ते हैं और आगे जो मिलने वाला है उसका बंटवारा होता है।
यहाँ क्या क्या हारने वाले, तो मेरा नुकसान कम हो, इसमें नुकसान में भागीदारी करने के लिए आ जाओ। ऐसा बंटवारा हुआ है यूपी में।
तो ये जो इंडिया अलायंस के सर्वे सर्वा हैं, पहले तो उन्होंने यात्रा चलाई और यात्रा चलाने के बीच में यात्रा रोक के वो चले गए लंदन।
हम्म
उन्होंने कहा उनको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में बुलाया गया है और कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में जहाँ जीसस कॉलेज में उन्होंने सभा की, वहाँ से उसने कंफर्म कर दिया कि भाई ये तो पेड इवेंट थी।
हम्म बिल्कुल।
तो ये क्या करने गए थे वहाँ पे? पेड इवेंट इस टाइम पे जहाँ पर यहाँ सारे लोग जो हैं वो फाइनलाइज कर रहे हैं लोकसभा की स्ट्रैटेजी, तो उस समय ये या तो यात्रा करते हैं या किसान आंदोलन चलाते हैं या कैम्ब्रिज जाते हैं।
ये तो भविष्यवाणी सत्तर साल पहले हो चुकी है। चौपन पचपन में एक फ़िल्म आई थी शायद, मेरा ख्याल चौपन पचपन छप्पन में हो गई, बरसात की रात नाम की फ़िल्म आई थी, उसमें एक कव्वाली थी, आपको याद होगा। उस कव्वाली में राहुल गांधी की 2024 की पदयात्रा का वर्णन आया हुआ है।
हम्म।
ना तो कारवा की तलाश है, ना तो हम सफ़र की तलाश है,
हम्म, ना तो हम सफर की तलाश है। <laughs>
मेरे शव के खाना खराब को तेरे रह गुजर की तलाश है।
हम्म।
यानी तुम कहाँ रहते हो, यानी चुनाव की जीत कहाँ रहती है उसकी तलाश है।
हाँ।
अब आगे जाके वो क्या बोलते हैं उस कव्वाली में, आगे जाकर क्या बोलते हैं, देखो पूरी कव्वाली आपको 2024 की पदयात्रा की बात बोल देंगे। क्या क्या है ये, मजाक बना रखा है।
<laughs>
मेरे नाम मुराद जुनूनों को, क्या कव्वाली है याद करो जरा।
हम्म।
मेरे नाम मुराद जुनूनों को है इलाज कोई तो मौत है।
हम्म। हम्म।
यानी अनिच्छा से, मन में इच्छा ना होते हुए भी जब आप आवेश में आ जाते हो, मेरे नाम मुराद जुनून को, जुनून का है इलाज कोई तो मौत है। यानी इनका, इनकी ना, ये क्या है, कांग्रेस की मौत। मेरे नाम मुराद जुनून को, जुनून का है इलाज कोई तो मौत है। यानी कांग्रेस के लिए राहुल गांधी ने एक ही इलाज बचा के रखा है, वो है मौत कांग्रेस की। जो दवा के नाम पे जहर दे, ऐसे चारागर की तलाश है।
हम्म, हम्म। तलाश है।
ढूंढ ढूंढ कर यादव, योगेंद्र यादव को लाया है, कन्हैया कुमार को लाया है, सुरजेवाला को लाया है, जो दवा के नाम पे जहर दे।
<laughs>
ये पचपन छप्पन सत्तर साल पुरानी कव्वाली है, जिसमें राहुल गांधी की 2024 की पदयात्रा का भविष्यवाणी की वर्णन, भविष्यवाणी का वर्णन आया है। अब लोग सुनेंगे तो बोलेंगे भाऊ कहाँ से ये सब चीजें लाता है।
<laughs>
अगर दिमाग लगाकर हम सुने तो हमारे समझ में आता है। अब राहुल गांधी की पद, वो निकले मणिपुर से निकले हैं चौदह जनवरी से, वो जहां जहां से निकले हैं वहां वहां से जो कुछ साथ आ सकता तो भाग निकला।
हाँ। हम्म।
ना तो हम सफर की तलाश है उनको, किसी मित्र दलों की तलाश है ही नहीं है। तलाश कोई तो मौत है। यानी कव्वाली सुनो जाके आराम से, थोड़ा समय मिले तो मैं आपके दर्शकों को बोलूंगा ये कव्वाली आराम से सुनो तो आपको पता चलेगा राहुल गांधी का जुनून क्या है।
हाँ, वो तो है। बंग बंग
हमारे मराठी में एक बढ़िया बोला जाता है, जे न देखे रवि ते देखे कवि, यानी सूरज भी जो बात नहीं देख सकता वो बात कवि देख सकता है।
बंगाल पहुंचते तो ममता दीदी चली गई।
देखो इस शायर ने सत्तर साल के बाद राहुल गांधी क्या करेंगे ये उस कव्वाली में लिख रखा है। हमने ध्यान दिया नहीं नहीं उधर, हम गाना कव्वाली सुनते बैठ गए, लेकिन उसका निचोड़ कभी समझने की कोशिश नहीं की।
<laughs> ये है तो बिल्कुल फिट पूरा। बंगाल पहुंचते ममता चली गई, बिहार पहुंचते निशीत चले गए, नीतीश चले गए और, और शुरू होने से पहले ही मिलिंद देवड़ा चले गए,
ये आते आते शिबू सोरेन अंदर गए,
शिबू सोरेन अंदर गए, झारखंड पहुंचते ही और इधर घूम रहे थे तब तक अशोक चौहान चले गए, और भी रोज चलते जा रहे हैं, रोज ही रोज कोई ना कोई निकलता चला जा रहा है। इधर कैम्ब्रिज गए तो हिमाचल चला गया।
हम्म। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> तो मामला तो बड़ा इनका पेचीदा है। अब अब आप तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल के बारे में क्या सोचते हैं, क्या होने वाला है?
हम्म। मुझे लगता है जो 370 का आंकड़ा मोदी जी ने निकाला है वो बंगाल और तमिलनाडु के आधार पर निकाला हुआ है। बड़ा उलटफेर इस चुनाव में बंगाल और तमिलनाडु में होने वाला है। अब देखो किस्मत भी क्या होती है, मुझे ज्योतिष भविष्यवाणी ये समझ में नहीं आता उस प्रकार क्या लॉजिक है, लेकिन मुझे कभी-कभी लगता है कि ये सीखना चाहिए और मोदी की कुंडली स्टडी करनी चाहिए। क्या नहीं, एक आदमी की इतनी अच्छी किस्मत कैसे हो सकती है? ठीक चुनाव के समय संदेश खाली जैसा मामला जो था उसमें ममता को इतनी गड़बड़ करने की क्या जरूरत थी?
उन्होंने थाली में तीस सीटें परोस दी है मोदी को। जिस ढंग से ये भूल गई कि कम से कम सत्रह सोलह साल पहले जो सिंगूर और नंदीग्राम का मामला हुआ था, इसी ढंग से हुआ था। कॉमन मैन रास्ते पर आ गया। उसके परिणामवश लेफ़्ट फ्रंट की 2009 में बुरी तरह से हार हो गई थी। 2008 में सिंगूर नंदीग्राम मामला हो गया और 2009 के लोकसभा चुनाव में पहली बार बुरी तरह से लेफ़्ट फ्रंट हार गई थी। और उसके बाद दो साल में खुद मुख्यमंत्री तक हार गया बुद्धदेव भट्टाचार्य। याद है आपको?
जी, जी, जी।
तो जिस ढंग का आंदोलन हुआ था, उस आंदोलन में आज आपको शुभेंदु अधिकारी दिखाई दे रहे। उस वक्त कौन थे? उस वक्त शुभेंदु अधिकारी और ममता बनर्जी थी। और क्या हुआ? बुरी तरह से हार गई हार गई लेफ़्ट फ्रंट। और आ, ममता दीदी ज़ोर शोर से लोकसभा तक पहुँच गई, रेल मंत्री बन गई, दो साल बाद मुख्यमंत्री बन गई, याद होगा आपको। तो बिल्कुल वो सिचुएशन मोदी ने पैदा नहीं की, ना बीजेपी ने पैदा की। जब ये ईडी पर हमला हो गया और ये मामला गड़बड़ा रहा है, उसी वक्त अगर शाहजहां को अंदर डाल देती ममता दीदी तो ये इतना बड़ा फैलता नहीं। अब ये मैं कल सुन रहा था आपके आशुतोष वगैरह लोगों को, कोई है वो, वो आ, उनका एक वीडियो देख रहा था, तो बोल रहे थे नहीं नहीं इसका परिणाम पूरे और कहीं हो सकता है, बंगाल में नहीं हो सकता, क्योंकि बंगाल के मीडिया ने ये मामला उठाया ही नहीं है। बंगाल के मीडिया में संदेश खाली का मामला कहीं भी नहीं है। थोड़ा कोई ओ रिपब्लिक में आया होगा, इधर उधर आया होगा, लेकिन ये भूलते हैं कि बंगाल के भद्र लोग अंग्रेजी चैनल भी देखते, टाइम्स नाउ पर आ गया, इंडिया टुडे पर हो गया, रिपब्लिक न्यूज एटीन ये अंग्रेजी चैनल है उस पर आ गया। और उसके बाद मेन स्ट्रीम मीडिया तो अभी उसका आउटडेटेड हो गया, सोशल मीडिया काम करता है। तो संदेश खाली का मामला बंगाल के गांव-गांव में सोशल मीडिया से पहुँच गया है और इसको इनको पता नहीं है। कहने का मतलब ये कि देखो, जिस कल शाहजहां कोर्ट में हाजिर हो गया, उसको दस दिन का रिमांड मिल गया, तो संदेश खाली में रास्ते पर आकर एक दूसरे का गुलाब जामुन बांट रहे, फूल लगा रहे, नाच रहे थे महिलाएँ।
ये सोशल मीडिया से घर घर पहुँच गया। अगर आपकी इज़्ज़त बचानी है, आपका घर बचाना है, आपकी औरतें बेटियाँ बचानी है, तो ममता को हटाना पड़ेगा, ये संदेश पहुँच गया है। और उसका बड़ा परिणाम मैं देखता हूँ कि शायद बीजेपी 30 सीटें अकेले जीत सकती है बंगाल में, 30 सीटें।
की सीटें जो जीतेगी तो तो फिर बहुत ही बड़ा अपसेट हो जाएगा।
अगर 30 सीटें वहाँ और 15-20 सीटें अगर तमिलनाडु में निकल आए, तमिलनाडु का मामला भी हमें ढंग से समझना ज़रूरी है। आज तक की यानी 80 से लेकर 2015-19 तक का जो समय है 40 साल का, उससे आज की परिस्थितियाँ बदल गई है तमिलनाडु में।
जी।
क्योंकि जब से डीएमके अन्ना डीएमके बन गए, यानी तमिलनाडु की राजनीति में सत्तावादी पार्टी और अपोजिशन पार्टी कांग्रेस और डीएमके हुआ करती थी, लेकिन 1980 के बाद यानी डीएमके टूटी और अन्ना डीएमके बनी, तो सत्ता में भी डीएमके, अपोजिशन में भी डीएमके, दोनों द्रविड़ पार्टियाँ हो गई, बाकी की सब पार्टियाँ मार्जिनलाइज हो गई, यानी तमिलनाडु की राजनीति बाइपोलर हो गई। वहाँ नेशनल पार्टी बीजेपी हो कांग्रेस हो, किसी एक द्रविड़ पार्टी का छोटा बच्चा भा, भाई होकर उनको राजनीति करनी पड़ी, उससे अन्नामलाई ने तमिलनाडु को अब निकाल लिया है। सनातन हिंदुत्व मानने वाला जो क्लास था वो बोलता था इसको दो ये उसको दो, फर्क क्या पड़ता है, ये तो हिंदुत्व के खिलाफ है। वो जो चुप बैठे थे, हाइबरनेशन में गए थे, सुप्तावस्था में गए थे, वो अब बाहर निकले हैं और वो रास्ते पर आकर दिखाए कि हम हिंदू हैं, हम हिंदुत्व मानते हैं, सनातन का अपमान हम नहीं सह लेंगे। ये बताने के लिए अन्नामलाई ने पिछले 3-4 महीने से लोगों को रास्ते पर लाया है। तो उसने क्या किया आप समझ रहे हो? जो दोनों डीएमके है, दोनों द्रविड़ पार्टियाँ हैं, उनसे हटकर जो 30-35% वोटर अलग पड़ा था, डिमोरलाइज हो गया था, उसको रास्ते पर लाया है। तो वो बड़ा परिणाम दिखाएगा। और उसका और एक कारण मैं बता दूँ, कल परसों की बात है, 2-3 दिन पहले की बात है, कोई विजयाधरन ऐसी कोई महिला है जो कांग्रेस की एमएलए है, आज की विधानसभा में कांग्रेस की एमएलए थी, उसने एमएलएशिप छोड़ी और वो बीजेपी ज्वाइन किया उसने।
जी।
मतलब समझते हो आप, एक एमएलए चुनकर आया और दो साल पहले रिजाइन कर रहा है बीजेपी ज्वाइन करने के लिए। उसको जितनी जमीनी हकीकत मालूम है, उतनी आपको, मुझे या सेफोलॉजिस्ट को मालूम नहीं है। उसको जितनी क्योंकि वो लोगों में मिक्स होती है, लोगों से साथ इंटरेक्ट करती है तो लोगों का कल किस बाजू है, किस बाजू लोगों का झुकाव है, वो उसे ज़्यादा पता है। वो अगर कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में आई है तो उसको लगता है कि उसकी चुनाव क्षेत्र में बीजेपी जीत सकती है। दूसरी बात है, अन्ना डीएमके के पूर्व चौदह एमएलए, एक्स एमएलए बीजेपी में आ गए। सबसे डावाडोल अन्ना डीएमके हो गई है, क्योंकि वो तो करिश्मा वाली पार्टी थी, जयललिता चली गई, अन्ना डीएमके प्रैक्टिकली मर गई है। तो उसके लोग भी उनको स्ट्रांग लीडर, करिश्मेटिक लीडर चाहिए। तो करिश्मेटिक लीडर तमिलनाडु में आज दो है, स्टालिन भी नहीं है, स्टालिन के पास केडर है, करिश्मा नहीं है। करिश्मा वाले दो ही लीडर है, एक का नाम है अन्नामलाई और उससे बड़ा करिश्मा नरेंद्र मोदी। तो तमिलनाडु कहाँ जा रहा है, ये इसके सिग्नल है। अगर आपके पास वो सिग्नल पकड़ने वाला स्मार्टफोन, मोबाइल फोन या मशीनरी होगी तो वो सिग्नल आप रिसीव करेंगे, वरना तो आपके लिए सेफोलॉजिस्ट बैठे हैं।
अरे, लेकिन लोग जो है जो <laughs> कह रहे हैं जानने वाले कि वोट शेयर तो बढ़ जाएगा, बीस परसेंट से ऊपर चला जाएगा। पहले दो परसेंट था तो दो से बीस बहुत बड़ा गेन है, लेकिन सीटें जो है बीस परसेंट पे ज़्यादा नहीं मिल पाएंगी, मैक्सिमम चार पाँच मिल सकती हैं।
नहीं, वो ठीक है, वो वो उनका आकलन है, उनका आकलन है। देखो एक बात बोलूं, कहाँ ये लोग कहाँ फंसते। बीच में मैंने आ, कई यशवंत देशमुख जो अच्छे सेफोलॉजिस्ट है, उनका इंटरव्यू मैंने सुना था, शायद बरखा दत्त का वगैरह था, तो उन्होंने एक बढ़िया बात बोल दी कि 1980 में सेफोलॉजी हमारे देश में शुरू हो गई। उस वक्त तो एक ही बड़ी पार्टी थी कांग्रेस, तो सेफोलॉजी का आधार बेस क्या बना कि या तो कांग्रेस जीतेगी या तो कांग्रेस हारेगी। अब कांग्रेस हारेगी तो कौन जीतेगा ये सेफोलॉजी नहीं बता सकती थी। हाँ, सिर्फ कांग्रेस हारेगी ये बता सकती थी। तो हारेगी तो भैया क्यों हारेगी? एंटी इनकम्बेंसी है, लोगों में नाराजी है। तो उन्होंने अच्छी बात यशवंत ने बताई कि 80 से लेकर 2005 2010 तक हमारा पूरा आधार जो था सेफोलॉजी का वो एंटी इनकम्बेंसी पर बेस हुआ था। प्रो इनकम्बेंसी की सोच ही हमारे दिमाग में नहीं थी। लेकिन एक बात यह हो गई कि 1991 में इकोनॉमी फ्री हो गई, अर्थव्यवस्था मुक्त हो गई, खुली हो गई, उसके परिणाम आते आते 2000 साल सामने आ गया। तो 21वीं सदी में खुली अर्थव्यवस्था के फायदा, उसका फायदा लेने वाले मिडिल क्लास बढ़ता गया और वो प्रो इनकम्बेंट होता है। ये हमारे दिमाग में आज तक नहीं है। 2004 से हमारे सेफोलॉजी के आंकड़े फंसने लगे क्योंकि हम एंटी इनकम्बेंसी पर बोल रहे थे और वोटर मतदाता प्रो इनकम्बेंसी पर सोच रहा था। तो उसका चरम हम देखें, ऊंचाई हम देखें तो मोदी के टाइम में आ गई है 2014 के बाद। इसलिए 10 साल हो गए मोदी की पॉपुलैरिटी घट नहीं रही है क्योंकि जमाना प्रो इनकम्बेंसी तक आ पहुंचा है। और मोदी जी अपनी पॉपुलैरिटी कायम रहे इसी ढंग से एजेंडा चलाते हैं, प्रोग्राम चलाते हैं, कारोबार करते हैं।
जी, आप सही कह रहे हैं। बिल्कुल पता तो नहीं चलता है कई बार पिछ, पिछली बार बंगाल का भी नहीं पता चला था कि वहाँ इतनी सीटें आ जाएँगी।
हाँ, इसीलिए एक बात और, इसीलिए तमिलनाडु के जो हाँ बिल्कुल, तमिलनाडु में वही है कि अन्ना डीएमके डीएमके ये दो पार्टियां हैं, लेकिन अन्ना डीएमके पूरी की पूरी खत्म हो चुकी है क्योंकि उसका आधार नहीं बचा। उसका आधार देखो, पिछला चुनाव भी जो हुआ उसके पहले का चुनाव जयललिता वो चुनाव जीतकर मर गई है। तो उसके बाद जो उनकी जो था वो अभी करिश्मा वो घटते जा रहा है और दूसरा करिश्मेटिक लीडर नहीं है, तो वो केडर जो है अन्ना डीएमके का केडर है वो करिश्मेटिक लीडर के पीछे जाता है। अब तमिलनाडु में जो बीजेपी से जुड़ेगा उसको हम असली मोदी भक्त बोल सकते हैं, ना संजय दीक्षित ना BhauTorsekar. हम मोदी भक्त नहीं है, हम मोदी को चाहते हैं, हम उसके फैन हैं, हम भक्त नहीं है। तमिलनाडु में भक्ति चलती है। तो ये इन लोगों ने 10 साल से मोदी भक्त अंध भक्त शब्द बनाया ना, हाँ, उसका सबसे बड़ा आविष्कार चमत्कार हम इस चुनाव में तमिलनाडु में देखेंगे कि मोदी भक्ति क्या कर सकती है। और मेरा मुझे आशंका है, एक संभावना दिखाई दे रही है, शायद मोदी जी तमिलनाडु से दूसरा चुनाव क्षेत्र लेकर चुनाव लड़ सकते हैं।
हाँ, ऐसा तो मुझे भी ऐसा लग रहा है। वैसे एक ये बात, बात बताएं,
और शायद वो चुनाव क्षेत्र रामेश्वरम होगा
जी, एक एक बात ये बताएं,
जहां से राम सेतु शुरू होता है।
आप तो अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा में गए थे, तो आपने भी उस समय का माहौल देखा होगा और जो लोग जिन्होंने भी रामद्रोह किया था और इनविटेशन के बाद भी नहीं आए थे, उनकी क्या स्थिति होगी वो भी आप देख रहे हैं। तो ये राम मंदिर का क्या इम्पैक्ट आपको लग रहा है हिंदी भाषी क्षेत्रों में? वैसे तो वहाँ पे जो सीटें हैं वो तो लगभग मैक्सिमम जीती हुई हैं, उत्तर प्रदेश में थोड़ी और जीत सकते हैं, बाकी सब जगह तो सेंट परसेंट सीटें लगभग जीती हुई हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा बढ़ने का स्कोप नहीं है। लेकिन माहौल क्या आपको लग रहा है क्या बनेगा?
वही तो मैं, मुझे लगता है बंगाल, देखो बंगाल 42 और 39 40 तमिलनाडु, ये 80 सीटें हैं। इसमें 80 सीटों में 18 सीटें बंगाल की बीजेपी के पास है, यानी 60 सीटें यहाँ है। अगर उसमें से 30 सीटें भी बढ़ जाती है तो कहाँ तक पहुंचेंगे ये सोचो। दूसरी बात बोल दूं आपको कि 303 सीटें बीजेपी ने जीती थी, उसके बाद दो नंबर से हारी हुई सीटें पिछले चुनाव में 1990, अब 2019 में 72 सीटें थी, दोनों मिलाकर कितनी होती है? 375 होती। तीसरे चौथे नंबर की बात छोड़ो, वो कुछ 50 सीटें हैं, तो आंकड़ा 425 तक पहुंच जाता है, वो छोड़ दो। लेकिन एक या दो नंबर की सीटें बीजेपी ने जीती या दो नंबर से हारी, ऐसी सीटें मिलाकर अगर 375 हो रहे और उस बहत्तर सीटों पर या बिल्कुल छोटे मार्जिन से जीती हुई जो बीजेपी की सीटें हैं, ऐसी 100 सीटों पर बीजेपी पिछले 3-4 सालों से काम कर रही है। यानी जो सीटें लड़कर जीतनी ही है, ऐसी सीटें बीजेपी ने चार सौ, तीन सौ पचहत्तर से ज्यादा बनाई है और उसमें से 370 सीटें जीतनी है। समझ में आया आपको?
जी।
बीजेपी का देखो क्या होता है, मेरे हमारी मेरी पत्नी जो है वो मेरिट लिस्ट में आती थी, हमेशा मेरिट लिस्ट में आती थी। उसी ने मुझे पूछा कि आपने जो सवाल पूछा कि अरे इतना हो गया, काय को दूसरे का तोड़ रहे, बात सीधी साधी है, 272 हो गए, सरकार बन गई, तो 370 क्यों चाहिए? तो मैंने वही सवाल मेरी पत्नी से पूछा कि तू तेरे स्कूल में, तू तेरी कॉलेज में एक नंबर को आती थी, फिर भी आखिरी तक स्टडी क्यों करती थी? क्योंकि तुझे सिर्फ मेरिट लिस्ट में नहीं आना था, तुझे टॉपर बनना था। मोदी शाह जिस ढंग से सोचते हैं वो टॉपर बनना चाहते।
तो 370, 400 ये आंकड़े कहाँ से आते हैं? उनको टॉपर बनना है, कि रिकॉर्ड होना चाहिए। अगर ये इस ढंग से अपोजिशन सोचेगी तो टक्कर दे सकते हैं, इनके दिमाग में ही नहीं है। देखो 15-20 दिन पहले तक जब तक मोदी जी 370 धारा हटाई तो 370 आएगी ऐसे बोल रहे थे, उसके पहले तक क्या बोला जाता था? नहीं नहीं, बीजेपी को 220, 230, 250 से कम रोकना ही है। सब आशुतोष वगैरह आपके बोल रहे थे ना, अजीत अंजुम, ये पिछले 10-12 दिन से भूल गए, 250 250 ये आंकड़ा भूल गए। ये बोल रहे 370 तो नहीं हो सकते, हाँ 300 हो सकते, सवा तीन सौ हो सकते, यानी ये खुद बोल गए कि इनका एजेंडा 250 के पहले रोकने का था। ये आज ही बोलने लगे नहीं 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 300, हाँ 300 हो सकते लेकिन 370 नहीं। तो इन्होंने लड़ाई के पहले, लड़ाई की घोषणा होने से पहले मान लिया है कि भाई मेजोरिटी मिल गई, मोदी जी तीसरी बार आ गए। तो परिणाम देखो, 370 बोलने का परिणाम देखो, चुनाव के पहले से दिखाई देने लगा। ये बात है।
जी। तो मैं और ये थोड़ा सा आप जो राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा की जो आप वहाँ पे गए थे, तो वहाँ का भी थोड़ा सा आप बताएँ हमको।
हाँ राम नहीं देखो, उससे एक माहौल बन गया। आप आपने पूछा कि भाई मैं हाजिर था वहां, देखिए छह घंटा बात छोटी नहीं है। मैं मैं तो वहां से वापस लौटा उस सर्दी ठंडी से, मुंबई में आके मुझे वायरल इन्फेक्शन हो गया, मैं चार दिन तो बेड रिडन था। लेकिन वहां मैंने देखा छोटी बात नहीं थी। मंदिर के इस बाजू में जो सब वीआईपी सेलिब्रिटी बैठे थे, अमिताभ बच्चन, रजनीकांत, सचिन तेंदुलकर, मुकेश अंबानी, वो सब उनके बिल्कुल पीछे वाले एक ए ब्लॉक था, वहां हम बैठे थे। इतनी सर्दी थी आपको बताओ, छह घंटे ये लोग बैठे थे, कॉमन मैन जैसे बैठे थे। दो तरफ साधु संत थे और एक तरफ हमारे जैसे लोग थे, उसमें ये सेलिब्रिटी आगे बैठे थे। उस ठंड में छह घंटे बैठना छोटी बात नहीं है। अगर मोदी के लिए, मोदी को खुश करने के लिए रजनीकांत, अमिताभ बच्चन से मुकेश अंबानी तक वहां बैठे रहते तो उसका इंपैक्ट सामान्य जनता पर क्या होगा। आपको एक पुरानी बात याद दिला करता हूं कि मेरा ख्याल है मुंगेर हो या कौन सा चुनाव क्षेत्र था मुझे मालूम नहीं, तो मधु लिमये को सोशलिस्ट पार्टी ने चुनाव में बाई इलेक्शन था, उपचुनाव, उसमें उम्मीदवार किया था। तो किसी कांग्रेस वाले ने ढूंढ निकाला कि मधु लिमये ग्रेजुएट भी नहीं है।
तो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने उस, उस दूसरी एक प्रचार सभा में मधु लिमये के साथ उनकी पत्नी चंपा लिमये को बुलाया था, स्टेज पर बिठाया था। स्टेज पर मधु लिमये की पत्नी बैठी थी और डॉक्टर लोहिया बोले, चंपा खड़ी हो जाओ। बोले ये देखो, ये मधु लिमये की पत्नी है, इनका नाम मालूम है आपको? इनका नाम डॉक्टर चंपा लिमये है, मतलब ये डॉक्टर है, इन्होंने पीएचडी की है। अब सोचिए, एक भारतीय नारी जब अपना पति चुनती है तो अपने से भी ऊंचा चुनती है, खुद से गुणी चुनती है। अगर ये पीएचडी की हुई डॉक्टरेट लाई हुई महिला है तो इसका पति कितना पढ़ा होगा। तो जो वैसा आर्ग्यूमेंट से कॉमन मैन पर परिणाम क्या होता है देखो। अरे मोदी पूजा करेगा, इसके लिए छह घंटा मुकेश अंबानी, अमिताभ बच्चन, रजनीकांत ठंड में आकर बैठ जाते छह छह घंटे। तो हम किस खेत की मूली है, हमको भी उसी भगवान के पैर छूने हैं, ये माहौल पैदा हो जाता। अमिताभ बच्चन को, अमिताभ बच्चन एक मॉडल है, बिस्किट बेचते हैं, कोई डॉक्टर फिक्सिट, अलग अलग जो उत्पाद है वो बेचने के लिए अमिताभ बच्चन मॉडल होता है। तो वो अगर बोलता है तो जो परिणाम 25-30 परसेंट मिलता है, वो परिणाम चुनाव के लिए उस प्राण प्रतिष्ठा से मोदी ने ऑलरेडी कमाया है। जो गधे हैं ना, राजनीति कर रहे, राजनीति कर रहे बोल रहे थे, उन गधों का इस, गधों को इसका पता नहीं लगा कि अरे इतने मॉडल लाके सामने खड़े कर दिए। उन्होंने मुंह से तो बोला नहीं है, लेकिन नमस्कार किया, खड़ा हुआ, वो पुष्पवृष्टि हुई, तो उसका दिखाया, सब दिखाया गया, दुनिया भर दिखाया गया, उसका जो इम्पैक्ट हुआ है वो इन्होंने। अब देखिए, और एक बात बता दूं, अब 10-15 दिन पहले की बात है, हम तो इनवाइट ही थे, मैं गया था। अब मुझे चंपत राय का एक खत मिला है, उन्होंने खत भेजा है हमको, सब जो इनवाइट ही थे उनको एक खत भेजा है, उसके साथ प्रसाद भी भेजा है अयोध्या से। मुझे मिला तो जितने इनवाइटी उनको मिला होगा। उसमें एक खत भी है कि भाई उस दिन प्राण प्रतिष्ठा खत्म होने के बाद राम लल्ला का दर्शन लेने में आपको जो दिक्कत आई उसके लिए हम माफी चाहते हैं, उधर की व्यवस्था गड़बड़ा गई थी तो आपकी थोड़ी तो आपको थोड़ी तकलीफ हुई, उसके लिए माफी चाहते और ये प्रसाद भी भेज रहे। और उसके साथ देखो जो माचिस होती है, माचिस होती है ना, इस साइज़ का एक काला पत्थर भेजा है। जिस पत्थर से, जिस शिला से वो राम मूर्ति बनाई है, उस पत्थर का एक टुकड़ा हमको भेजा गया। उस प्रसाद के साथ अभी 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 एक महीने पहले की बात, एक महीना नहीं दस दिन पहले की बात है, यानी प्राण प्रतिष्ठा के बाद एक महीना हो गया और हमें वो भेजा गया जो इनवाइटी थे। अब मैंने जिनको बताया वो आकर मेरे घर में उस पत्थर को नमन कर रहे।
हम्म। अच्छा।
तो आप समझ रहे प्राण प्रतिष्ठा का परिणाम प्रभाव समझ रहे? ये राजनीति है।
हम्म।
वो पूछते कहाँ है वो चंपत राय का खत, मैं दिखाता हूं उनको। यानी मैं कहीं जाता नहीं, कुछ लोगों से मिलता नहीं, लेकिन अब तक 11 लोग मेरे यहाँ पहुंच गए घर में, मेरे से कहीं से उनको सुना तो अरे हमको कम से कम उस पत्थर का दर्शन करो, उस शिला का, राम शिला का दर्शन करो ना। हमारे घर में वो छोटा मंदिर है, उसमें रखा है, तो उसको उधर आके मत्था टेकते हैं लोग। तो असली राजनीति ये समझे ही नहीं है। वो इनविटेशन पर चर्चा करते बैठ गए और असली राजनीति कहां तक पहुंच गई है।
हम्म हम्म। <laughs>
और एक बात मैंने सुनी है कि 543 चुनाव क्षेत्र में हर चुनाव क्षेत्र से मतदान होने के पहले कम से कम 1000 लोग अयोध्या में मत्था टेकने पहुंचेंगे, ये भी व्यवस्था की गई है। अब सोचिए इसका प्रभाव क्या होगा, यह क्या होगा। मैंने और एक बात, मैं वहां बैठा था तो वो पुष्पवृष्टि कर दी उन्होंने हेलीकॉप्टर से, तो मैं बैठा था तो आपके राजस्थान से कोई एक फोक सॉन्ग वाली महिला सिंगर थी, वो मेरे सामने की कुर्सी में बैठी थी रो में, वो उठ गई थी और उन्होंने हवा में उड़ती आई एक पंखुड़ी पकड़ी और वो सबको हंसकर दिखा रही थी। तो मैंने बोला इतने पकड़ी, मैं भी पक-, ऐसा सोच रहा था, दो मिनट में मेरे ध्यान में आ गया ये पंखुड़ी हिस्ट्री है। तो मैं कुर्सी छोड़कर जमीन पर नीचे बैठ गया और जितनी गिरी हुई पंखुड़ियां मिल सके मैंने अपने जेब में डाल दी। फिर वहां से शाम को लौटा होटल में मेरे, तो वो फैला कर रख दी, सुखाई। मुंबई में दो दो पंखुड़ियां मैंने बहुत लोगों को दिए, उनको लगता है उनको रामलला के दर्शन हो गए। इसका परिणाम सोच रहे हैं।
हम्म
अगर ये सोचने के लिए आपको ह्यूमन माइंड की जरूरत होती है, आपका किताबी ज्ञान काम नहीं करता, क्योंकि आस्था ये दिमाग की बात है।
हम्म।
तो अयोध्या का परिणाम क्या हो सकता है, इसकी झलक मैंने आपको दिखाई।
जी। तो आज की चर्चा यहीं पर विराम देते हैं। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद भाऊ, दर्शकों को बहुत-बहुत धन्यवाद।
देखते हैं मेरी कव्वाली मई के आखिरी दिन में सक्सेसफुल होती है।
<laughs> कव्वाली क्योंकि ये जो है इस ये, ये चूँकि एडिटेड चलेगा तो कोशिश करेंगे कि कव्वाली का उसमें कुछ ऐड कर दें। जी।
ठीक है, ठीक है।
तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
आपके दर्शकों को
जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
धन्यवाद। नमस्कार।